Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं हूं गौरव मिश्रा और आपका स्वागत करता हूं polynomials चैप्टर के एक और नए वीडियो में, जहां पे हम algebraic identities वाले टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज के वीडियो में हम algebraic identities का part 4 करने वाले हैं। पुराने वीडियोस में हमने बहुत सारे आइडेंटिटीज डिस्कस कर लिए हैं, इस वीडियो में हम कुछ और नई आइडेंटिटी डिस्कस करेंगे, उससे रिलेटेड कुछ Examples करेंगे और प्रूफ को भी देखेंगे। तो बिना देरी के हम हमारे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमने आइडेंटिटी से ही स्टार्ट किया है। तो आइडेंटिटी है आपका बड़ा ही सिंपल सा, या तो आप इस वाले फॉर्म में लिख सकते हो या तो आप इस वाले फॉर्म में लिख सकते हो। अब सर आइडेंटिटी क्या है तो सुनिए, आपके पास दो नंबर्स होंगे या दो वेरिएबल है, जैसे कि x और y, और ऊपर पावर चढ़ा है 3 का, 3 का पावर चढ़ा है यानी कि आप होल क्यूब बोलते हो। जब भी 3 का पावर चढ़ा होता है ब्रैकेट के ऊपर तो आप टर्म यूज करते हो होल क्यूब। तो यहां पे x प्लस वाई पे पावर है 3 का। तो जब आप इसको सॉल्व करते हो, प्रूफ हम देखेंगे तो आंसर आपके पास आता है ये, आपको ये याद रखना है, x cube plus y cube plus three x y bracket के अंदर x प्लस वाई। अब या तो इसको आप एक्स वाई के फॉर्म में लिखो या तो आप इसको ए और बी के फॉर्म में भी लिख सकते हो। जैसे कि यहां पे है ए प्लस बी का होल क्यूब, तो मैंने x की जगह जस्ट a को रख दिया और y की जगह जस्ट b को रख दिया और इस तरीके से ये पूरी चीज लिख दी मैंने। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है और इस आइडेंटिटी को भी आपको याद रखना है। अब इसके बाद एक और बात, आप इस आइडेंटिटी को इसके बाद थोड़ा सा और सॉल्व कर सकते हो। कैसे सॉल्व कर सकते हैं चलिए देखते हैं। तो ये जो पहले वाले टर्म्स हैं यानी कि x क्यूब और y क्यूब, इसके साथ तो हम कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं, तो इसको हम लिखे रहने देते हैं x क्यूब और इसको हम लिखे रहने देते हैं y क्यूब। पर ये जो टर्म है थ्री एक्स वाई और ब्रैकेट के अंदर है x प्लस वाई, इनको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं? तो जो आपका थ्री एक्स वाई है, सबसे पहले ये ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई होगा x से, तो आप यहां पे एक मल्टीप्लाइडेड बाय x का साइन लगा सकते हो। फिर प्लस प्लस है तो प्लस रहेगा, यहां पे आपने प्लस लिख दिया। फिर उसके बाद आपके पास थ्री एक्स वाई है तो यहां पे थ्री एक्स वाई लिख सकते हो और अब मल्टीप्लाई होगा वो y से, तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो। इसको थोड़ा सा और फर्दर सॉल्व करते हैं हम, तो ये चीज तो x cube plus y cube बनी रहेगी। यहां पे जब आप सॉल्व करोगे तो आप देख सकते हो मल्टीप्लाई करते वक्त दो x हैं, एक x यहां पे भी है और एक x यहां पे भी है। तो जब इनको आप मल्टीप्लाई करोगे तो x दो बार है मल्टीप्लाई में, तो x की पावर 2 हो जाएगी और यहां पे आपका y रह जाएगा। जब आप यहां पे चीजों को मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री एक्स तो रहेगा, दो y हैं आपस में मल्टीप्लाई में है तो y की पावर भी 2 हो जाएगी। तो जो आइडेंटिटी आपको इस फॉर्म में दिया था आप इसको इस फॉर्म में भी ध्यान रखिएगा। और अगर मैं ए बी के फॉर्म में बात करूं तो ये बनेगा a का होल क्यूब, फिर यहां पे बनेगा ये b का होल क्यूब, यहां पे बनेगा ये थ्री।
ए स्क्वायर बी और यहां पे बनता है आपके पास थ्री ए बी स्क्वायर। तो इन दोनों आइडेंटिटीज को, आइडेंटिटी तो एक ही है बट जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं उनको आप ध्यान रखिएगा। आपको ये भी याद रखना है, इसको भी याद रखना है, इसको भी याद रखना है और इसको भी याद रखना है। किसी को भी भूलना नहीं है क्योंकि आपको चारों में से कोई सा भी एक काम आ सकता है। अब हम इन आइडेंटिटीज पे कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ क्वेश्चन और फिर हम इनके प्रूफ्स को देखते हैं। तो चलिए हम आइडेंटिटी 6 को आगे बढ़ाते हैं और हम सबसे पहले इस पे एक बेसिक सा एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि भाई आपको ये सॉल्व करना है आइडेंटिटी 6 की मदद से। तो बड़ा ही आसान सवाल है, फटाफट सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन था हमारे पास, भाई हमारे पास यहां पे 3a है, 3a के बगल में हमें 4b दिया गया है और उस पे होल क्यूब की पावर चढ़ी है। अब डायरेक्ट सॉल्व भी आप कर सकते हो, पर अभी के लिए हम ऐसा कहते हैं कि आपका जो 3a है आप इसको अज्यूम कर लीजिए कि ये छोटा x है, जो आपका 4b है इसको आप अज्यूम कर लीजिए कि ये छोटा सा y है। अज्यूम करने के बाद आप यहां पे लिख सकते हो इसको x प्लस वाई का होल क्यूब। कहां किसको अज्यूम किया है उस बात को ध्यान रखिएगा। अब ये तो आपकी आइडेंटिटी नंबर 3 हो गई, तो आप इसको लिख सकते हैं x का होल क्यूब, फिर आप लिख सकते हैं y का होल क्यूब। साथ में अगर आपको याद होगा जो मैंने सॉल्व करके लिखा था वो था 3x का होल स्क्वायर y और फिर से था 3 और यहां पे था x का और y का होल स्क्वायर। अब इस तरीके से आप चीजों को प्लेस कर दो, x की जगह 3a रख दो, y की जगह 4b रख दो। तो x की जगह आपने 3a रख दिया तो ये 3a का होल क्यूब हो गया, y की जगह आपने 4b रख दिया तो ये 4b का होल क्यूब हो गया। अब यहां पे अगर आप देखोगे तो x का होल स्क्वायर है तो x की जगह आपने रख दिया 3a का होल स्क्वायर और y है तो y की जगह आपने रख दिया है 4b। अब यहां पे देखोगे तो 3xy स्क्वायर है तो 3 को रहने दो, x आपने रख दिया है 3a और y आपने रख दिया है 4b का होल स्क्वायर। तो इन सारी चीजों को आपने प्लेस कर दिया है, अब सिर्फ सॉल्व करना है। अब यहां पे क्यूब है, होल स्क्वायर नहीं है इधर, तो 3a का क्यूब, तो आप जानते हो 3 का भी क्यूब होगा और a का क्यूब होगा, तो 3 का क्यूब आपको आइडिया होगा, 3 का क्यूब होता है 27, तो जब इसको सॉल्व करोगे आप तो ये बन जाएगा 27 और a का होल क्यूब तो आप जानते हो a की पावर 3, 4b का होल क्यूब तो 4 का भी होल क्यूब, 4 का होल क्यूब करोगे तो आंसर आता है 64, तो ये बन जाएगा आपके पास 64 b की पावर 3। अब यहां पे जरा ध्यान देने वाली बात है क्योंकि बीच में एक होल स्क्वायर वाला टर्म है, तो आप ऐसा करो पहले तो जिन चीजों को मल्टीप्लाई कर सकते हो मल्टीप्लाई कर लो। जैसे कि यहां पे 3 है, यहां पे 4b है, तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो 3 4 ज़ा 12, इसको आप 3 4 ज़ा 12 लिख दो, B को यहां पे रख लो और 3a का होल स्क्वायर, तो 3a का होल स्क्वायर आप जानते हो वो बनता है 9a स्क्वायर। अब इसका होल स्क्वायर मैंने यहां पे लिख दिया। सिमिलरली यहां पे अगर आप देखोगे तो थ्री थ्री जा नाइन ए हो चुका है और फोर बी का होल स्क्वायर होता है sixteen b square. Whole square करना आपको आता है, कोई बड़ी बात आपके लिए नहीं है। अब इसको फटाफट सॉल्व करोगे आप तो ये बन जाएगा ट्वेंटी सेवन ए का होल क्यूब, इधर सिक्सटी फोर बी का क्यूब, कुछ नहीं कर सकते, इधर ट्वेल्व है और नाइन है, नंबर से आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेल्व नाइन सा होता है वन जीरो एट, और वेरिएबल के टर्म्स में बात करोगे तो एक बनेगा ए स्क्वायर, एक है आपके पास बी। अब यहां पे आओगे तो सिक्सटीन है और नाइन है, तो सिक्सटीन नाइन सा होता है आपके पास वन फोर्टी फोर और एक आपके पास ए है और दूसरा बी स्क्वायर है। तो आपको इसको एक्सपांड करने को बोला गया था, किसकी मदद से, आइडेंटिटी सिक्स की मदद से, या सॉल्व करने को बोला गया था, और आपने यहां पे इसको सॉल्व ऐसे कर लिया है। तो इन चीजों को ध्यान रखिएगा जब भी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। बड़े सिंपल टाइप के क्वेश्चन है, ऐसे भी पूछे जाते हैं और कुछ टफ भी पूछे जाएंगे जिनको हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। चलिए अब इस क्वेश्चन को सीखने के बाद हम बढ़ते हैं कि भाई ये जो आइडेंटिटी सिक्स सर आपने सिखा दी, इसका कुछ प्रूफ है क्या आपके पास? तो चलिए हम उसके प्रूफ पे बढ़ते हैं। आइडेंटिटी सिक्स का प्रूफ क्या है, तो हम we are going to proof identity six. तो हम लिखते हैं आइडेंटिटी सिक्स का एलएचएस और आइडेंटिटी सिक्स का आरएचएस। तो एक्स और वाई में लिख लेते हैं, तो हम जानते हैं एक्स प्लस वाई का जो होल क्यूब है वो बनता है आपका x का होल क्यूब, साथ में इधर बनता है y का होल क्यूब, साथ में इधर बनता है अगर आपको याद होगा तो थ्री एक्स स्क्वायर वाई और इधर बनता है थ्री एक्स वाई स्क्वायर। तो एलएचएस या आरएचएस कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं। जो मेरा पसंदीदा है वो एलएचएस से शुरुआत करना है क्योंकि आंसर आसानी से आ जाता है। So we are going to start from the LHS. तो जो हमने एलएचएस है उसको ले लिया और जो हमारा एलएचएस है वो है x प्लस वाई का होल क्यूब। अब बात आती है कि सर आप कैसे सॉल्व करोगे, कैसे प्रूफ करने वाले हो इस आइडेंटिटी को। तो बड़ा ही सिंपल सा है, पर इसको प्रूफ करने से पहले एक छोटी सी बात आप सुन लीजिए। जैसे कि आपके पास a का होल क्यूब लिखा है, किसी ने आपको बोला कि भाई a का होल क्यूब है, तो आप इस a के होल क्यूब को थोड़ा सा ब्रेक कर सकते हो। कैसे ब्रेक कर सकते हो? आप इसको लिख सकते हो a का whole square multiplied by a। जब a के होल स्क्वायर में a को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको a क्यूब मिलेगा। ये आपको एक्सपोनेंट के रूल से भी मालूम होगा और बेसिक है, इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जैसे कि मान लो किसी ने लिख दिया टू का होल क्यूब, तो आप इसको लिख सकते हो टू का होल स्क्वायर इंटू टू। अब सर आपने ये क्यों सिखाया है यहाँ पे? तो भाई इसका काम है यहाँ पे। कहां पे काम पड़ रहा है सर आपको? तो ये जो एलएचएस मैंने लिखा है ना, यहीं पे काम पड़ने वाला है। कैसे? तो चलिए देखते हैं। तो हमारे पास यहां पे दिया गया था x प्लस वाई का होल क्यूब, कि भाई आपको x प्लस वाई का होल क्यूब करना है। तो सर आप होल क्यूब कैसे करोगे? तो भाई मैं इसको तोड़ देता हूं ना। जब तीन पावर थी तो मैंने उसको दो और एक पावर में डिफ्रेंशिएट किया था या अलग अलग लिखा था। यहां पे भी यही काम करता हूं, इसको मैं लिख देता हूं X plus y का होल स्क्वायर और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर मैं लिख देता हूँ x प्लस वाई। क्या फायदा हो गया इससे? इससे फायदा ये हो गया कि ये जो टर्म है आपका, यहाँ पे आप आइडेंटिटी वन को इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे आइडेंटिटी वन को इस्तेमाल करोगे? तो पहले तो लिख दो कि भाई हम क्या यूज करने वाले हैं, हम यूज करने वाले हैं आइडेंटिटी वन। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए यूजिंग आइडेंटिटी और ऐसा करके आप वन लिख दीजिए। अगर आपको एग्जाम में, आप एग्जाम में वन टू यूज मत करिएगा, आप तो सिर्फ आइडेंटिटी ऐसे प्रॉपर दिखा दीजिएगा। तो आपको आइडेंटिटी याद होगी, x प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है, तो याद करिएगा तो वो होता है एक्स स्क्वायर, फिर बनता है आपके पास वाई स्क्वायर और फिर आपके पास वो होता है टू एक्स वाई। ये चीज आपके पास बनती है। और अगर इधर देखोगे तो आपके पास ब्रैकेट में है एक्स प्लस वाई, तो ये चीज हमने लिख ली। अब आपको इन ब्रैकेट्स को आपस में करना है मल्टीप्लाई। अब इन ब्रैकेट को आप कैसे मल्टीप्लाई करोगे, तो बड़ा आसान काम है, कोई टफ नहीं है। एक एक करके मैंने आपको सिखाया था। तो जैसे पहले ब्रैकेट से आपने किसको चुन लिया, आपने पहले ब्रैकेट से एक्स स्क्वायर को चुन लिया। इसको किसमें मल्टीप्लाई करोगे, दूसरे वाले ब्रैकेट में। तो दूसरा वाला ब्रैकेट क्या है, x प्लस वाई है। फिर क्या करोगे, पहले ब्रैकेट से वाई स्क्वायर को चुनोगे, साइन क्या है, प्लस है उसके आगे, तो आपने वाई स्क्वायर को चुना। फिर किसमें मल्टीप्लाई करोगे, पीछे वाले पूरे के पूरे ब्रैकेट में। फिर तीसरे, फिर पहले प्लस का साइन लगा दो, क्योंकि यहाँ पे प्लस का साइन आप देख सकते हो, आपने लगा दिया। अब कौन सा नंबर है यहाँ पे, टू एक्स वाई है, तो आप टू एक्स वाई लिख दो। और किसमें मल्टीप्लाई करोगे, जो पीछे वाला ब्रैकेट है, यानी कि आपका एक्स प्लस वाई। इस तरीके से आपने लिखा। अब सिर्फ मल्टीप्लाई का खेल है, मल्टीप्लाई कर दो। तो पहले जो आपका एक्स स्क्वायर है, एक्स से मल्टीप्लाई होगा। अब खुद सोच के देखो, एक्स स्क्वायर है, एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो क्या बनेगा भाई, भाई वो एक्स क्यूब बनेगा और क्या बनेगा। तो एक्स स्क्वायर को एक्स से जब मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहाँ पे एक्स क्यूब बनेगा, फिर बीच में प्लस का साइन आ गया और एक्स स्क्वायर इंटू वाई आप जानते हो एक्स स्क्वायर वाई बन जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे जरा आ जाओ, वाई स्क्वायर जब एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ये वाई स्क्वायर इंटू एक्स बन जाएगा, और वाई स्क्वायर जब वाई से मल्टीप्लाई होगा, प्लस साइन तो इनफैक्ट होगा ही, ये वाई क्यूब बन जाएगा। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, यहां पे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पे लिखोगे टू एक्स वाई और इधर मल्टीप्लाई करोगे पहले एक्स से, फिर ये प्लस का साइन आप नीचे लाओगे और फिर आप लिखोगे टू एक्स वाई और मल्टीप्लाई करोगे आप वाई से। अब थोड़ा सा मल्टीप्लाई में ध्यान रखना क्योंकि गलतियाँ यहाँ पे होती है। अब इधर आप देखोगे तो यहाँ पे आपने एक्स क्यूब लिख दिया, इस वाई क्यूब को पीछे की जगह आगे लिख लो भाई, प्लस में है, आगे पीछे हम कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक्स स्क्वायर वाई को रहने दो, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पे आप अपने वाई स्क्वायर एक्स को रहने दो, कोई टेंशन नहीं है। अब इधर मल्टीप्लाई करो जरा, देखो यहाँ पे टू है, एक्स है, वाई है और एक एक्स मल्टीप्लाई में है, तो एक्स दो बार है मल्टीप्लाई में है, तो आप जानते हो ये टू एक्स स्क्वायर वाई बन जाएगा। कैसे देख लो भाई, एक्स था दो बार था मल्टीप्लाई में था तो एक्स स्क्वायर बन गया। यहां पे भी मल्टीप्लाई करोगे तो ये टू एक्स वाई स्क्वायर बन गया। अब चीजों को करना है आपको क्या, आपको ऐड करना है। तो भाई देखो आप यहां पे x cube plus y cube के अलावा कुछ नहीं कर सकते, यहां पे तो कोई चेंज कर ही नहीं सकते, पर थोड़ा दिमाग लगाओगे एक्स स्क्वायर वाई और इधर भी क्या है आपके पास एक्स स्क्वायर वाई, इधर दो एक्स स्क्वायर वाई है, इधर एक एक्स स्क्वायर वाई है। तो भाई दो एक्स स्क्वायर वाई और एक एक्स स्क्वायर वाई जब साथ में मिलेंगे तो बना देंगे थ्री एक्स स्क्वायर वाई। ये तरीका आपको समझ आना चाहिए। सिमिलरली यहां पे दो एक्स वाई स्क्वायर है और यहां पे एक वाई स्क्वायर एक्स है। अब कंफ्यूज मत हो जाना, ये जो एक्स वाई स्क्वायर है बिल्कुल सेम है वाई स्क्वायर एक्स के, कोई डिफरेंट नहीं है, बस आगे पीछे लिखे हैं। तो ये जो दो एक्स वाई स्क्वायर है और इधर जो आपका एक वाई स्क्वायर एक्स है सेम है, कोई भी अंतर नहीं है, बस आगे पीछे लिखा है। वाई स्क्वायर को मैंने इधर आगे लिख दिया, एक्स को पीछे लिख दिया मल्टीप्लाई में, उधर एक्स को आगे लिख दिया, वाई स्क्वायर को पीछे लिख दिया। पर एक दो है यहां से, एक यहां से है, तो दो प्लस एक होता है तीन, तो आप इसको लिख सकते हो थ्री एक्स वाई स्क्वायर। देखने वाली बात इंपॉर्टेंट ये है यहां पे कि आपने एलएचएस को लिया था, आप सॉल्व करते गए करते गए करते गए, और ये जो आपने टर्म लास्ट में बनाई है ये कुछ और नहीं है आपका, ये आपका राइट हैंड साइड है। तो आप यहां पे लिख सकते हो कि भाई ये आरएचएस के बराबर हो गया। अब क्योंकि आपने एलएचएस से शुरुआत की थी, आरएचएस बना लिया है, इसका मतलब आपकी जो आइडेंटिटी सिक्स थी वो प्रूफ हो चुकी है। कई बार आपको आइडेंटिटी सिक्स प्रूफ करने को बोली जाएगी, तो इस तरीके को आपको अपनाना है। और इस तरीके के अंदर कौन सी आइडेंटिटी यूज करी है हमने, हमने आइडेंटिटी वन यूज करी है। तो इन सारी बातों को ध्यान रखिएगा, अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा वीडियो पॉज करके, क्योंकि एग्जाम में आपको पूछा जाता है। चलिए, हमने आइडेंटिटी सिक्स सीख ली, हमने आइडेंटिटी सिक्स का एक एग्जाम्पल भी कर लिया, अप्लाई करना भी सीख लिया, उसके बाद उसका प्रूफ भी कर लिया। अब हम NCERT के जितने भी क्वेश्चन हैं आइडेंटिटी सिक्स पे बेस्ड, जितने भी, ऐसा नहीं कि मैं एक दो क्वेश्चन छोड़ने वाला हूं, मैं सारे के सारे क्वेश्चन एक एक करके जो भी आइडेंटिटी सिक्स पे बेस्ड है उनको डिस्कस कर देता हूं। चलिए फटाफट हम स्टार्ट करते हैं उनको। तो क्वेश्चन है सबसे पहला आपका ये टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब, इसको क्या करना है, एक तरीके से एक्सपांड करना है, यानी भाई बड़े में लिखना है। तो एक्सपांड करने के लिए हमको आइडेंटिटी सिक्स का इस्तेमाल करना है। चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन था आपके पास टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब। आपने दिमाग लगा लिया होगा कि भाई आप 2x को जो है स्मॉल a ले लो, जो वन है उसको आप b ले लो। इससे क्या हो गया, ये कन्वर्ट हो गया a प्लस बी में, और पावर क्या है, क्यूब है। तो a प्लस बी की पावर क्यूब है, यानी कि आइडेंटिटी सिक्स को आप अप्लाई करोगे और आंसर क्या देता है, वो आंसर देता है a का क्यूब, फिर आपको आंसर देता है b का क्यूब, फिर आपको आंसर देता है three times of a square b, और फिर आंसर देता है three times of a b square. बड़ा ही सिंपल सा आइडेंटिटी है। अब ए की जगह आपने क्या लिया था टू एक्स, तो उसको रखिए, बी की जगह आपने क्या लिया था वन, तो उसको रख दीजिए। तो फटाफट रख देते हैं। तो यहां पे आपके पास बनेगा टू एक्स का होल क्यूब, बी की जगह होल क्यूब यानी कि वन का होल क्यूब। यहां पे अगर आप देखेंगे तो थ्री ए स्क्वायर यानी कि टू एक्स का होल स्क्वायर, बी यानी कि वापस से आपने वन लिख दिया, यहां पे a, तो a आपके पास 2x है वो लिख दिया, b यानी कि 1 का होल स्क्वायर वो लिख दिया। बड़ा ही सिंपल सा काम था। अब सॉल्व करते हैं। 2x का होल क्यूब यानी कि 2 का भी क्यूब और x का भी x का भी क्यूब, तो 2 का क्यूब आप जानते हो कि 8 होता है और x का क्यूब तो x cube ही होगा, तो ये आपके पास बन जाएगा 8x cube. 1 का होल क्यूब करो, कुछ भी करो, आंसर तो 1 ही रहने वाला है। अब यहां पे जरा देखोगे तो 2x का होल स्क्वायर है और 1 मल्टीप्लाई में है, तो 1 को हटा ही दो ना, 1 मल्टीप्लाई में होके भी कुछ नहीं कर पाएगा, तो 1 को हटा ही दो। 2x का होल स्क्वायर करोगे तो 2 का भी होल स्क्वायर होगा, x का भी स्क्वायर होगा, तो ये बनेगा आपके पास 4x square. Multiply करके देख लेना, आंसर सेम आएगा। अब इधर अगर आप बात करोगे तो इधर 1 का होल स्क्वायर है, तो 1 का होल स्क्वायर का तो कोई मतलब है ही नहीं, आंसर 1 देगा और 1 मल्टीप्लाई होके भी क्या कर लेगा, इसलिए मैंने उसको लिखना छोड़ दिया। अब फटाफट इसको मैं सॉल्व कर लेता हूं, तो ये आपके पास 8x cube बन गया, ये आपके पास 1 है। अब इधर देखोगे तो 3 फोर होता है 12, ये 12x square बन गया और 3 टू होता है आपके पास 6x। और इस तरीके से आपने चीजों को एक्सपांड कर लिया है। अब चाहो तो इसको थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में भी आप आंसर लिख सकते हो। ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है। अगर आपको याद होगा तो मैंने बताया था कि पॉलिनोमियल जो होता है उसमें एक होता है स्टैंडर्ड फॉर्म, जिसमें आप पावर को घटा घटा के लिखते हो। तो इसमें देखो वैसा नहीं है, तो इसमें थोड़ा सा आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखोगे तो सबसे पहले आप 8x cube को लिखो, इससे छोटा पावर कौन सा है, एक्स स्क्वायर वाला, तो आप फिर लिखो 12x square, इससे छोटा पावर कौन है, एक्स वाला, फिर 6x लिख दो, और सबसे छोटा कौन है, कांस्टेंट 1, तो आखिरी में आपने कांस्टेंट 1 लिख दिया। इस तरीके से आपने चीजों को थोड़ा सा अरेंज कर दिया है। तो इन बातों को ध्यान रखिएगा। ऐसे सिंपल क्वेश्चंस भी आपको पूछे जाते हैं जहां पे सिर्फ आपने आइडेंटिटी को लगाया है। यहां पे एक बात रह गई, यहां पे आप ब्रैकेट में यह भी लिख सकते हो कि भाई हमने कौन सी आइडेंटिटी यूज करी है, छठवीं वाली, तो आप लिख दो भाई हमने यूज करी है आइडेंटिटी, वो भी कौन सी, छठवीं वाली। तो ये सारी बातें ध्यान रखिएगा और कैसे सॉल्व करते हैं इनको भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम आइडेंटिटी 6 में कुछ और क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं जिससे हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, आइडेंटिटी 6 फटाफट हम लगाएंगे। देखिए तो क्वेश्चन है आपके पास कि आपके पास ऐसा दिया है 3/2, इधर है आपके पास x, इधर है आपके पास प्लस वन, और इसका आपको करना है होल क्यूब। कोई बड़ी बात नहीं है, आप जानते हो कि जो आपका थ्री बाई टू एक्स है इसको आप स्मॉल ए मान लो, जो आपका 1 है आप इसको बी मान लो। जैसे ही आपने ये अज्यूम करा तो क्वेश्चन किसमें कन्वर्ट हो गया, क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया ए प्लस बी का होल क्यूब। और ए प्लस बी का होल क्यूब तो आप जानते हो क्या होता है, वो होता है ए का होल क्यूब बी का क्यूब, फिर आप लिखते हो 3 times of A square B, last में आप लिख देते हो 3 times of A B square. अब ए की जगह जो चीज मानी है यहां पे रख दो, बी की जगह जो भी चीज मानी है यहां पे रख दो। तो आप रखोगे यहां पे Three x upon two का होल क्यूब, बी की जगह वन का होल क्यूब, यहां पे क्या रखोगे, थ्री तो रहेगा, ए का होल स्क्वायर यानी कि आप रखोगे थ्री एक्स बाई टू का होल स्क्वायर, बी की जगह आप वन रख दो, वैसे तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं मल्टीप्लाई करने पे। यहां पे ए यानी कि आप थ्री एक्स बाई टू रख दोगे, बी का होल स्क्वायर यानी कि आप वन का होल स्क्वायर रख दोगे। तो ये सब रखने के बाद इसको फटाफट हम सॉल्व करते हैं। तो थ्री एक्स बाई टू है, इसका होल क्यूब है, तो जितने भी टर्म दिख रहा है ना सबका क्यूब करना, ये बात ध्यान रखना आप। जब ब्रैकेट रहता है और चीजें ऐसे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में रहती हैं और मल्टीप्लाई में भी है न्यूमरेटर में थ्री और एक्स, तो हर चीज का क्यूब होगा। यानी कि आप थ्री का भी क्यूब करोगे, आप एक्स का भी क्यूब करोगे और आप टू का भी क्यूब करोगे। अब यहां पे वन का क्यूब करोगे तो आंसर तो वन ही मिलने वाला है, कोई टेंशन की बात नहीं। इनफैक्ट जब होल स्क्वायर रहता है तो वही कहानी आपको फॉलो करनी है। बस यहां पे एक और बात ध्यान रखना, वन जो है मल्टीप्लाई में है तो उसको हटा ही दो ना, क्या लोड है। अब यहां पे सॉल्व करोगे तो थ्री का होल स्क्वायर, एक्स का होल स्क्वायर और टू का होल स्क्वायर आपने लिख दिया। इसको थोड़ा सा आगे और बढ़ाते हैं हम, तो यहां पे वन का होल स्क्वायर है, वैसे तो वन बनता है और वन मल्टीप्लाई होके करेगा ही का, कुछ नहीं करेगा भाई, तो उसको भी हटा दो। अब यहां पे मल्टीप्लाई कर सकते हो, थ्री मल्टीप्लाई में तो थ्री थ्री जा होता है नाइन, तो इसको आप लिख दोगे नाइन एक्स बाई टू। याद रखना जब ऐसा लिखा होता है तो सिर्फ न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई होता है, डिनोमिनेटर में गलती से मल्टीप्लाई मत कर देना। अब इसको सॉल्व करो आप, थ्री का क्यूब होता है आपके पास ट्वेंटी सेवन, तो ये हो जाएगा twenty seven x cube, two का क्यूब होता है आपके पास एट। यहां पे आप प्लस वन तो लिख के चलोगे ही। इधर थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो ये थ्री स्क्वायर है, थ्री स्क्वायर होता है नाइन और थ्री बाहर है तो नाइन थ्री होता है ट्वेंटी सेवन, तो आप इसको लिख दो ट्वेंटी सेवन एक्स की पावर टू और टू स्क्वायर होता है आपके पास फोर और इधर आपके पास नाइन एक्स बाई टू आपने लिखा ही है। तो आपको एक्सपांड करने को बोला गया था आइडेंटिटी सिक्स की मदद से और आपने एक्सपांड कर दिया है, पर यह स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है क्योंकि डिक्रीजिंग पावर के रूप में नहीं लिखा गया है। तो आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में जब लिखोगे तो सबसे बड़ी पावर पहले, फिर छोटी, फिर छोटी और फिर सबसे छोटी। तो सबसे पहला आपका टर्म आ जाएगा ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब, उसके नीचे आप लिख दीजिए एट, उससे छोटा टर्म है आपके पास ये वाला, तो उसको भी लिख दो आप 27 बाई फोर एक्स स्क्वायर, उससे छोटा टर्म है आपके पास ये वाला नाइन एक्स बाई टू और सबसे छोटा टर्म है वन, तो आप यहां पे लिख दो। इस तरीके से जो आपका एक्सपांशन वाला काम था आइडेंटिटी सिक्स की मदद से वो हमने कर लिया है। सारे स्टेप्स बड़े ही सिंपल है, बस जो गलती आपसे हो सकती है, पहली गलती आप ये कर सकते हो कि आप फॉर्मूला गलत लगा दो और दूसरी गलती ये कर सकते हो कि आप कैलकुलेशन गलत कर दो। तो इन दोनों स्टेप्स में थोड़ा ध्यान देना, बाकी आपको यहां पे कोई परेशानी नहीं होने वाली है। चलिए तो इसको नोट डाउन करने के बाद ही आगे बढ़िएगा, वीडियो पॉज कर लीजिएगा। चलिए अब हम कुछ और क्वेश्चन करते हैं जहां पे आइडेंटिटी सिक्स को हम यूज करेंगे, पर यहां पे आइडेंटिटी सिक्स को हम सिर्फ वेरिएबल्स पे यूज नहीं करने वाले हैं, कुछ नंबर्स पे यूज करने वाले हैं। जैसे कि क्वेश्चन है कि आपको वन जीरो का होल क्यूब फाइंड करना है। क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है भाई, 104 का होल क्यूब कैसे फाइंड करोगे? तो देखो 104 है, ऐसे कुछ क्वेश्चंस हमने कल की, मतलब कल तो नहीं पर पुरानी जो वीडियोस थी उसमें भी हमने डिस्कस की थी। तो पुरानी वीडियोस में जब आप देखोगे पर वहां पे होल क्यूब नहीं है, वहां पे आइडेंटिटी नंबर 4 जो था उसकी मदद से हमने सॉल्व किया था। तो यहां पे हम आइडेंटिटी 6 की मदद से सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन भी थोड़ा सा डिफरेंट है। 104 का होल क्यूब है, पर ब्रेक जो किया था मैंने जैसे आइडेंटिटी 4 में वैसे ही ब्रेक करूंगा। 104 को आप लिख दोगे 100 प्लस 4 और ऊपर आपने क्यूब का पावर चढ़ा रखा है। अब इसके बाद क्या करोगे, तो बड़ा ही आसान काम है भाई। आपका जो 100 है आप इसको छोटा वाला x बोल दो, जो आपका 4 है इसको छोटा वाला y बोल दो। क्या फायदा हुआ इससे? तो फायदा यह हुआ कि ये बन गया आपके पास x प्लस वाई का होल क्यूब। अब आपको x प्लस वाई का होल क्यूब का आइडेंटिटी मालूम है तो फटाफट हम लिख देते हैं। ये होता है x का होल क्यूब, फिर होता है y का होल क्यूब, यहां पे होता है आपके पास 3x स्क्वायर वाई और यहां पे आपके पास होता है 3xy स्क्वायर। अब कुछ नहीं करना है, आपने x मालूम है 100, y मालूम है 4, उसको यहां पे कर दो सब्स्टिट्यूट। तो x का होल क्यूब यानी कि आपने कर दिया है 100 का होल क्यूब, y का होल क्यूब यानी कि आपने 4 का होल क्यूब कर दिया है। इधर ध्यान दो जरा, इधर भाई 3x स्क्वायर है तो x स्क्वायर यानी कि आपने 100 का होल स्क्वायर कर दिया है। इधर y है यानी y यानी कि आपने 4 यहां पे लिख दिया है। इधर देखोगे तो 3 है, x, x यानी कि 100 और y स्क्वायर यानी कि 4 का होल स्क्वायर। अब फटाफट सॉल्व करते हैं इसको। 100 का होल क्यूब कैसे करेंगे सर? अरे बड़ा आसान काम है। 100 की पावर 1 क्या होता है जरा देखो, 100 की पावर 100 होता है। अगर 100 की पावर 2 चढ़ा दूंगा तो क्या हो जाता है, जीरो भी डबल हो जाता है, यानी दो जीरो थे अब जो है चार जीरो होते हैं। अब 100 की पावर होल क्यूब है यानी जीरो भी ट्रिपल हो जाएंगे, पहले दो जीरो छह थे अब छह जीरो हो जाएंगे, तो 1 के पीछे आप जाके छह जीरो को ऐसे लगा दो, कोई टेंशन की बात नहीं। तो बस आप यहां पे सॉल्व करोगे, 100 की पावर होल क्यूब यानी कि 1 के पीछे छह जीरो, 1 2 3 4 5 6, ये आपने लिख दिया। 4 का होल क्यूब है, अभी आपने देखा होगा वीडियो में 4 का होल क्यूब मैं 64 करता हूं। अब इधर क्या करें सर, तो 3 4 जा कितना होता है, पहले इस 3 और इस 4 को मैंने मल्टीप्लाई कर लिया, 3 4 जा होता है 12, तो यहां पे मैंने 12 रख दिया। 100 का होल स्क्वायर कितना होता है, तो ये लिख के रखा है मैंने, 100 का होल स्क्वायर होता है 10,000, तो मैंने 10,000 लिख दिया। अब इधर फोकस करिए जरा, 3 इंटू हंड्रेड कितना होता है भाई, 300 होता है। 4 का होल स्क्वायर है तो 16 होता है। तो इस तरीके से मैंने चीजों को लिख लिया। अब फटाफट हम ऐड वैड कर लेते हैं। जब हम ऐड करेंगे तो इसको और इसको ऐड कर देंगे तो पहले इसको हम लिख लेते हैं या फिर एडिशन का प्रोसेस हम बाद में करेंगे, पहले सब कुछ सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको लिखेंगे तो इसको एग्जैक्टली सेम टू सेम लिख देते हैं विदाउट एनी चेंज। यहां पे आपके पास 64 है, इसको मल्टीप्लाई कर लो, 12 है और पीछे चार जीरो है तो 12 के पीछे आप चार जीरो को लगा दो, इतना टाइम वेस्ट ना करें मल्टीप्लीकेशन में। अब इधर 16 है और 3 है तो 16 थ्री होता है 48, दो जीरो है तो इधर से आपने दो जीरो ला लिए। अब कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको करना है एडिशन। जब आप एडिशन कर दोगे तो 104 का होल क्यूब आ जाएगा। तो यहां पे हमने डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन से आंसर नहीं निकाला कि 104 को हमने तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया और आंसर निकाला, हमने यहां पे आइडेंटिटी का इस्तेमाल किया है। अब इनको ऐड कैसे करोगे, तो ऐसा करिए, पहले आपका जो सबसे बड़ा नंबर है उसको लिख लीजिए, तो वन के पीछे छह जीरोस आपने ऐसे लगा दी हैं। उसके बाद आपका 64 है तो ये आपने 64 लिख दिया। उसके बाद ये 4 2 6 यानी कि 1 2 3 4 1 2 ये लिख दिया। और फिर ये आपका 4800 है यानी कि 0048, तो ये आपने सारे नंबर्स को लिख दिए। अब बस इसको ऐड कर दो, तो ये आपका 4 ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको 4 मिल जाएगा, इधर आपको 6 मिल जाएगा, इधर आपको 8 मिलेगा, इधर आपको 4 मिलेगा, इधर आपको 2 मिलेगा, इधर 1 मिलेगा, इधर 1 मिलेगा। बड़ा ही सिंपल सा एडिशन था और एडिशन करने के बाद जो हमारा आंसर आया वो आया 112, फिर पीछे आया है 4864। तो इस तरीके से जो हमारा 104 का होल क्यूब है हमने उसको निकाल लिया है। बस सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है इस क्वेश्चन की कि कहीं पे भी हमने डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं किया है, इसका होल क्यूब निकालने के लिए आइडेंटिटी का यूज किया है। अब कुछ ऐसे ही और भी क्वेश्चन देखते हैं, पर इन सारी चीजों को आप ध्यान रखिएगा जब ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं जो आपके आइडेंटिटी सिक्स वाले पे बेस्ड हैं। जैसे कि क्वेश्चन आ गया ये। अब इस क्वेश्चन में आपको सॉल्व नहीं करना, उसके बाद आपको एक्सपांड भी नहीं करना, फैक्टराइज करना है। जैसे कि हमने देखा ही है, जब भी हमको आइडेंटिटी सीखते हैं उससे फैक्टराइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ ही जाता है। तो फैक्टराइजेशन का इस्तेमाल हमें यहां पे भी करके इसको छोटा सा करना है, रिड्यूस करना है। तो देखते हैं कौन कौन से स्टेप्स हम लगाएंगे। तो सबसे पहले तो हम क्वेश्चन को लिख लेते हैं। जो हमारा क्वेश्चन है वो है एट एक्स की पावर थ्री, उसके साथ में है आपके पास 27y की पावर थ्री, उसके बाद है आपके पास 36x स्क्वायर वाई और फिर है आपके पास 54 और इसके बगल में लिखा है एक्स वाई स्क्वायर। ये सारी चीजें आपको दी गई थी। अब क्वेश्चन को हम स्टार्ट कैसे करेंगे, कैसे हम आइडेंटिटी सिक्स की मदद से इसको फैक्टराइज करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उन टर्म्स को आइडेंटिफाई करना है जिनमें वेरिएबल की पावर थ्री है। जैसे कि ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, इनको हमने क्यों आइडेंटिफाई किया? तो इनको हमने इसलिए आइडेंटिफाई किया क्योंकि यहां पे वेरिएबल की पावर तीन है, यहां पे भी है और यहां पे भी है। अब जो आपका 8x cube है, आप इसको क्या लिख सकते हो? आप जानते हो कि इसको आप 2x का थ्री लिख सक की पावर क्यूब लिख सकते हो या थ्री लिख सकते हो, क्योंकि आप उसको सॉल्व करोगे तो आपको 8x cube मिलेगा। सिमिलरली जब मैं 27y cube की बात करूं तो आप इसको लिख सकते हैं 3y की पावर थ्री। ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको 27y cube मिलेगा। ये करने के बाद आपको इन दोनों टर्म्स पे फोकस करना है। पहले किन टर्म्स पे फोकस करना है? तो जिन पे क्यूब है। तो अब हम आते हैं इन टर्म्स पे। तो यहां पे आपको थ्री ऐसे लिख देना है। उसके बाद यहां पे आप देखो x पे होल स्क्वायर है, तो क्या करो आप, जो x वाला टर्म है, x वाला टर्म क्या है 2x, तो आप यहां पे लिख दो 2x पे होल स्क्वायर। ये मैंने कैसे पता करा कि मुझे 2x पे होल स्क्वायर लिखना है? क्योंकि x पे होल स्क्वायर लिखा था, तो जो x वाला टर्म था 2x उस पे मैंने होल स्क्वायर लिख दिया। और जो y वाला टर्म है 3y, उसको मैं कुछ भी चेंज नहीं करूंगा, एग्जैक्टली सेम लिख दूंगा 3y। सिमिलरली आप आ जाओ इस टर्म पे। जब आप इस टर्म की बात करोगे तो एक तो 3 आप अलग से लिख लो। अब x है, x वाले टर्म के साथ कोई होल स्क्वायर कुछ नहीं है, तो जो सेम टर्म है 2x आप उसको लिख दो। यहां पे आपने 2x लिख दिया। अब हम बात करते हैं y स्क्वायर पे, तो जो y वाला टर्म है 3y, इस पे आप होल स्क्वायर लिख दो, तो आप इसको लिख देंगे 3y का होल स्क्वायर। तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई करते हो। सर ये जो आपने ऐसे लिखा है 3 इंटू टू एक्स का होल स्क्वायर थ्री वाई, इसको सॉल्व करेंगे तो ये यही चीज मिलेगी क्या ऊपर वाली? जी बिल्कुल, आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको जो सेम चीज ऊपर वाली है वही मिलेगी, कोई चेंज नहीं मिलेगा। आप इसको सॉल्व करके देखिएगा, you will be satisfied. Now अब इसके बाद क्या करें सर? तो इसके बाद वही सब्स्टिट्यूशन वाला काम करना है हमको। ये जो 2x है हम इसको बोल देंगे कि भाई ये छोटा सा a है, जो 3y है आप इसको बोल दीजिए कि ये छोटा सा b है। अब क्या हो गया ऐसा बोलने से, ये जो इक्वेशन है ये बन जाएगा a की पावर थ्री, ये बन जाएगा b की पावर थ्री, और अगर आप यहां पे फोकस करोगे तो ये थ्री तो रहेगा, a की पावर टू बनेगा और ये सिर्फ b बनेगा। जबकि यहां पे आप फोकस करोगे, ये आपका प्लस का साइन है बीच में, जबकि आप यहां पे फोकस करोगे तो ये थ्री ए और वो जो चीज है y, थ्री वाई स्क्वायर, वो b का होल स्क्वायर बन जाएगा। अब ध्यान से देखो, ये चीज एक्चुअली क्या है, इतनी बड़ी चीज जो इतना बड़ा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, ये एक्चुअली आपका आरएचएस है। किसका आरएचएस है? तो आइडेंटिटी नंबर सिक्स का आरएचएस है। तो आप जानते हो इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो a प्लस बी का होल क्यूब। अब a और b कितना है, तो यहां पे देख लो, a है आपका टू एक्स, b है आपके पास थ्री वाई, तो आप इसको टू एक्स प्लस थ्री वाई का होल क्यूब ऐसे लिख सकते हो।
और इस तरीके से आपका जो ये क्वेश्चन है पूरी तरीके से फैक्टराइज हो चुका है। तो ये सारी बातों का आपको ध्यान रखना है जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, कैसे हमने टर्म्स लिए, कैसे हमने क्या लॉजिक लगाया, जो जो वर्ड्स मैंने, जो जो एक्सप्रेशंस यूज किए हैं, आप उन सारी बातों का ध्यान रखिएगा। तो ये था एक क्वेश्चन फैक्टराइजेशन का, किसकी मदद से, आइडेंटिटी 6 की मदद से। अब कुछ और क्वेश्चन पे आते हैं जहां पे हम आइडेंटिटी 6 को यूज करते देखेंगे। जैसे कि वापस एक क्वेश्चन आया, यहां पे भी आपको करना है फैक्टराइजेशन और यूज किसका करना है, आइडेंटिटी 6 का। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, जो दिमाग हमने वहां लगाया था वही दिमाग हम यहां पे लगाएंगे। तो क्वेश्चन हमारा है, ये तो हो गया, इस पे आ जाते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास 8a का क्यूब, फिर है यहां पे पा, हमारे पास b का क्यूब, फिर है आपके पास 12, इधर है a स्क्वायर, इधर है आपके पास b, यहां पे है आपके पास 6 और यहां पे है a b स्क्वायर। अब मैंने आपको बोला था क्वेश्चन ऐसा आए, आपका फोकस कहां होना चाहिए, आपका फोकस उन टर्म्स पे होना चाहिए जिधर क्यूब पावर चढ़ी है, 3 पावर चढ़ी है। तो आपने अपना फोकस कर लिया इन दोनों टर्म्स पे, 8a क्यूब और b क्यूब। क्यों? क्योंकि इन पे पावर है 3। अब क्या करोगे, तो इसका अगला स्टेप जो है, 8a को क्या लिख सकते हो आप, तो 8a को आप लिख सकते हो 2a का होल क्यूब, और b क्यों क्या लिख सकते हो आप, इसको लिख सकते हो b का होल क्यूब। अब इधर फोकस करते हैं, आपको एक 3 को तो अलग लिखना ही है। अब ये a स्क्वायर है तो जो a वाला टर्म है उसको होल स्क्वायर करके लिख दो, यानी कि आप लिख दो यहां पे 2a का होल स्क्वायर, और b वाला जो है उसको एग्जैक्ट सेम लिखो, कोई भी चेंज मत करो, सिर्फ b लिख दो। अब हम यहां पे बात करते हैं, तो एक 3 को आप अलग लिख लो, a वाले टर्म में कोई होल स्क्वायर वगैरह नहीं है तो जो टर्म था 2a आप यहां पे लिख दो विदाउट एनी चेंज, जबकि b वाले टर्म में होल स्क्वायर है। अब b वाले टर्म में होल स्क्वायर है यानी कि आपका जो b वाला टर्म था b, आप उसको होल स्क्वायर कर देंगे। इस तरीके से आपने चीजों को अरेंज कर लिया। अब क्या करेंगे भाई, अब हम सब्स्टिट्यूशन का काम करेंगे। जो 2a है हम मान लेंगे कि वो हमारा छोटा सा x है, जो हमारा b है हम उसको मान लेंगे हमारा छोटा सा y है। ऐसा मानने से क्या हो गया, जहां जहां 2a है वहां वहां आप x रख दो, जहां जहां b है वहां वहां आप y रख दो। तो चलो रखते हैं, तो ये चीज बन जाएगी x का क्यूब, ये बन जाएगा y का क्यूब। अगर आप इधर फोकस करोगे तो इधर 3 रहेगा, 2a का होल स्क्वायर यानी कि x का होल स्क्वायर, x की पावर 2 हो गई, और सिर्फ b है, b तो आपका y है, ये आपने ऐसा लिख दिया। इधर देखोगे तो ये बनेगा 3x और ये बनेगा y का होल स्क्वायर। इस तरीके से आपने लिख लिया। अब जैसे ही ये इतनी बड़ी चीज आपके आंखों के सामने आई, आप समझ गए ये तो आपके आइडेंटिटी 6 का राइट हैंड साइड है, और ये आप लिख सकते हैं x प्लस वाई का होल क्यूब। और आप जानते हो कि x प्लस वाई का होल क्यूब क्या हो, होल क्यूब नहीं करना है आपको, सॉरी फॉर दैट, आपको जो x की वैल्यू आपने लिखी है 2a और y वो यहां पे रखनी है।
तो x की जगह आप 2a रख दो तो ये हो जाएगा 2a, और जो आपका y है उसकी जगह आप b रख दो तो ये 2a प्लस बी का होल क्यूब हो जाएगा। और इस तरीके से आपने अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, फैक्टराइजेशन कर लिया है। हाँ, एक छोटा सा स्टेप छूट रहा है, आप यहां पे लिख सकते हो कि भाई कौन सा आइडेंटिटी यूज किया है आपने, तो आपने यूज किया है आइडेंटिटी नंबर 6। तो इस बात को भी आप लिख लो कि भाई हमने जो आइडेंटिटी यूज की है वो आइडेंटिटी 6 है, जिससे आपका क्वेश्चन थोड़ा सा और वर्दी लगे, सारी बातें उसमें आ जाएं। चलिए, तो एक फैक्टराइजेशन का क्वेश्चन हमने और सॉल्व कर लिया। अब हम कुछ और क्वेश्चन पे बढ़ते हैं जहां पे हम फैक्टराइजेशन को सीखेंगे। अब ये क्वेश्चन थोड़ा फ्रैक्शन फॉर्म में है, फैक्टराइजेशन करना है जहां पे आप देख सकते हो कि आपके जो टर्म्स हैं वो फ्रैक्शन में है। तो यहां पे हम कैसे हमारे दिमाग को अप्लाई करते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। हमारा जो क्वेश्चन है वो है 27 p की पावर 3, यानी p का क्यूब है। यहां पे आपको दिया गया है वन अपॉन टू हंड्रेड सिक्सटीन, फिर यहां पे दिया गया है आपको नाइन बाई टू और इधर आपको लिखा गया है p का होल स्क्वायर, और फिर यहां पे आपको दिया गया है वन बाई फोर पी। ये सारी चीजें आपको दी गई है। अब हम कहां से क्वेश्चन स्टार्ट करें सर? तो भाई क्वेश्चन वहां से स्टार्ट करना है जहां पे क्यूब हो। सर वो तो यहां पे दिख गया, यहां पे क्यूब है, पर दूसरा क्यूब तो कहीं पे दिख ही नहीं रहा है। तो भाई नहीं दिख रहा है तो बनाओ, कैसे बनाओगे? तो देखो ये 27p क्यूब है, तो इतना तो आपने अकल लगा ली होगी कि 3p को अगर होल क्यूब करोगे तो आपको 27p क्यूब मिल जाएगा। 3 का होल क्यूब होता है 27, p का क्यूब होता है p क्यूब। तो इस तरीके से आपने ये दिमाग लगा लिया। अब 1/216 की बात करते हैं, तो इसको आप लिख दो 1/6 का होल क्यूब। अरे भाई आप 6 का होल क्यूब जरा करो फटाफट। तो 6 का जब आप होल क्यूब करते हो तो वो होता है 6 इंटू सिक्स इंटू सिक्स, और जब सॉल्व करोगे तो आंसर आता है आपके पास 216। तो ये जो 1/216 था मैंने इसको 1/6 का होल क्यूब कर दिया। ठीक है भाई, तो ये जो क्यूब वाले टर्म है वो तो मैंने जनरेट कर लिए। अब क्या सर, अब कैसे लगाओगे दिमाग? तो देखिए अब इस वाले टर्म पे आ जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको सिखाया था, एक थ्री आप अलग से लिख दो, इसमें कोई चेंज मत करो, लिख दिया अलग से। अब क्या करोगे भाई, यहां पे आपको p का होल स्क्वायर दिख रहा है? जी सर दिख रहा है p का होल स्क्वायर। p वाला टर्म कौन सा है? ये थ्री पी है, तो थ्री पी का क्या कर दो यहां पे आप, थ्री पी का आप कर दीजिए होल स्क्वायर। बहुत बढ़िया सर, हमने कर दिया होल स्क्वायर। अब सर अब क्या करूं? अरे भाई ये जो दूसरा वाला टर्म है ना वन बाई सिक्स, इसको मल्टीप्लाई में लिख दो, इसको होल स्क्वायर मत करना, इसको सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई में लिख देना। क्यों लिखा सर? अभी बताऊंगा क्यों लिखा। ऐसा कर दिया आपने। अब यहां पे आ जाओ जरा, इस वाले टर्म में आ जाओ वन बाई फोर पी में, तो यहां पे भी थ्री आप अलग से लिख दो। अब थ्री अलग से लिख दिया, अच्छा पी वाला टर्म है तो उस पर तो होल स्क्वायर वगैरह कुछ है ही नहीं, तो कोई बात नहीं, तो आप थ्री पी को एकदम सेम ऐसे लिख दो, होल स्क्वायर वगैरह मत करना। अब आपको याद होगा, अगर आपने आइडेंटिटी सिक्स थोड़ी याद से थोड़ी ध्यान होगी, तो थ्री X square y three x y square, यानी एक वाले टर्म में वेरिएबल पे स्क्वायर रहता है, दूसरे वाले में दूसरे वेरिएबल पे स्क्वायर रहता है। तो यहां पे थ्री पी को सिंपल लिखा, यानी कि वन बाई सिक्स वाला जो टर्म है उसका क्या करना पड़ेगा मुझे, होल स्क्वायर करना पड़ेगा। सर आपको ये सब सपने आते हैं क्या, आप मतलब क्या रट के आते हो क्या? नहीं बच्चों, ये आपको प्रैक्टिस से आएगी। जैसे जैसे आप ज्यादा क्वेश्चंस करोगे, दो तीन क्वेश्चंस लगातार करोगे, तो आपको समझ आ जाएगा कि आपको प्रोसेस क्या अपनाना है। तो ये चीज मैंने प्रैक्टिस से हासिल करी है, आप भी कर सकते हैं अगर मेरे वीडियोस देखने के बाद आप NCERT को सॉल्व करते हैं, क्योंकि ये NCERT के ही क्वेश्चंस है, कहीं बाहर से मैंने नहीं लिए हैं। ठीक है सर, इतना तो आपने कर लिया, अब क्या दिमाग लगाओगे, अब क्या करोगे? तो भाई वो जो सब्स्टिट्यूशन वाली चीज थी उस चीज को भी हम यहां पे अप्लाई करेंगे। कैसे सर? तो ये जो आपका थ्री पी है, आप समझ लो कि ये आपका छोटा सा ए है, जो आपका वन अपॉन सिक्स है ये समझ लो आपका छोटा सा बी है। ठीक है सर, क्या हो गया इससे? अरे रख तो दो पहले। तो ये आपका हो गया ए का होल क्यूब, जबकि ये हो गया बी का होल क्यूब। ध्यान दो, वन अपॉन सिक्स को मैंने बी बोला है, जबकि इधर आप बात करोगे तो ये हो जाएगा आपका थ्री, थ्री पी का होल स्क्वायर यानी कि ए का होल स्क्वायर, और ये वन अपॉन सिक्स यानी कि सिर्फ बी लिख दो। अब यहां पे थ्री है, ये थ्री पी है, तो ए वन अपॉन सिक्स का होल स्क्वायर यानी कि बी का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखोगे तो ये जो चीज आपने यहां पे बना ली ये तो कौन है, ये भाई ए प्लस बी का कौन है, होल क्यूब है। आइडेंटिटी सिक्स यही कहता है। तो आप यहां पे लिख भी सकते हो कि भाई हम यहां पे क्या लगाने वाले हैं, हम यहां पे यूज करने वाले हैं हमारे आइडेंटिटी सिक्स को। तो आप इस तरीके से आइडेंटिटी का नाम और नंबर भी लिख सकते हैं। और आप जानते हैं कि ये चीज होती है a plus B का होल क्यूब। अब a कौन है और b कौन है, तो भाई आप देखो आपका a है थ्री पी जबकि b है वन बाई सिक्स। तो आप इसको लिखोगे तो आप इसको लिख सकते हो थ्री पी और b की जगह आप लिख दो वन बाई सिक्स और होल क्यूब ऐसे चढ़ा दो, और इस तरीके से आपने फैक्टराइजेशन कर लिया। हो सकता है कि आपके बुक में ये आंसर ना लिखा हो, इट कैन बी पॉसिबल कि ये आंसर ना लिखा हो। तो सर कौन सा आंसर लिखा हो सकता है, तो चलिए जरा देखते हैं कि कौन सा आंसर आपकी बुक में लिखा हो सकता है। तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आया है, three p plus one by six का होल क्यूब। जरा देखते हैं, हमारे पास आंसर आया है three p plus one by six का होल क्यूब। अब आपको क्या करना है, इसमें लेना है एलसीएम। कैसे लोगे एलसीएम, तो ये थ्री पी बाई वन है, तो एलसीएम अगर लोगे आप तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा सिक्स, और यहां पे आप जानते हो कि आप थ्री पी इंटू सिक्स कर दोगे, यहां पे कोई चेंज नहीं रखोगे, होल क्यूब आपका ऊपर में है। ये एलसीएम लेने का तरीका होता है, आपको सिखाया जा चुका है। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो थ्री पी इंटू सिक्स होता है आपके पास एटीन पी, तो ये eighteen p plus one upon six का होल क्यूब होगा। इस तरीके से भी आपको आपके बुक में आंसर दिया जा सकता है। So whatever may be the way, आपको आंसर निकालना आना चाहिए, प्रोसेस आपको आनी चाहिए। तो आई होप ये सारी बातें आपको समझ आई होंगी जो कि मैंने समझाई है आपको आइडेंटिटी सिक्स को लगाते हुए, फैक्टराइजेशन करते हुए। अब कुछ और क्वेश्चंस को देख लेते हैं हम, जहां पे हम आइडेंटिटी सिक्स को अप्लाई करने वाले हैं।
अब ये तो आइडेंटिटी 7 आ गया फिलहाल। आपको मैं आइडेंटिटी 6 का एक बड़ा ही बेसिक क्वेश्चन देता हूं। क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है और ये कई बार आपको एग्जाम्स वगैरह में पूछा जाता है। क्वेश्चन क्या रहता है? क्वेश्चन ऐसा रहता है कि आपको लिख दिया गया ऐसे कि भाई आपके पास है 16 का होल क्यूब, फिर आपके पास है फोर्टीन का होल स्क्वायर, नहीं या फिर 14 का होल क्यूब, ये लिख दिया आपको। और फिर आपको लिख दिया गया है कि ऐसा है 3 टाइम्स ऑफ 16 का होल स्क्वायर और इधर 14 लिख दिया ऐसा, और फिर वो लिख देते हैं कि 3 टाइम्स ऑफ 16 और 14 का होल स्क्वायर, और वो बोलते हैं कि भाई इसकी वैल्यू बताओ। क्या बोलते हैं वो? ऐसा क्वेश्चन दे दिया, क्वेश्चन पढ़ लो एक बार आपसे, ये क्वेश्चन ऐसा दिया है और उन्होंने बोला है कि आप भैया इसकी तो वैल्यू बताओ, आप तो क्या बताओ वैल्यू, मतलब इसको सॉल्व करो। तो इसका मतलब क्या, ये सब सॉल्व करना पड़ेगा, इतना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इतनी मेहनत करनी पड़ेगी? नहीं, हमको नहीं करनी। तो सर क्या करोगे आप, ऐसे कैसे आंसर कर दोगे? बड़ा ही आसान काम है बच्चों, आप 16 को ए ले लो, 14 को बी ले लो। क्या हो गया सर इससे? अरे देखो तो भाई, जैसे ही 16 को ए लिया, 14 को बी ले लिया, ये बन गया ए का होल क्यूब, ये बन गया आपके बी का होल क्यूब, ये बन गया आपका थ्री ए स्क्वायर बी और ये बन गया आपके पास थ्री ए बी स्क्वायर। क्या हो गया सर? अरे भैया आरएचएस है तुम्हारे आइडेंटिटी नंबर 6 का, तो ये बन जाएगा ए प्लस बी का होल क्यूब। और ए कितना लिया था आपने, 16, बी लिया था आपने 14, तो यहां पे आप 16 रख दोगे, यहां पे 14 रख दोगे, होल क्यूब तो ऊपर चल ही रहा है, और 16 प्लस 14 आप जानते हो क्या होता है, वो तो 30 होता है। और 30 का होल क्यूब करना आसान काम है। क्यों? अरे बहुत आसान काम है भाई। 30 का होल क्यूब कैसे करोगे आप? 30 का होल क्यूब करना चाहते हो तो आप इसको लिख दो 3 इंटू टेन का होल क्यूब, और फिर क्या कर दो, इसको ब्रेक कर दो, 3 का क्यूब अलग, 10 का क्यूब अलग। 3 का क्यूब होता है भाई 27, 10 का क्यूब होता है 1000। अब 10 का क्यूब करना भी आप जानते हो, और मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 27,000। तो इस तरीके से आपने अपने आंसर को निकाल लिया। तो कई बार आपको एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं जहां पे इस आइडेंटिटी का यूज होता है। आई होप कि इस वीडियो में जितना भी मैंने आइडेंटिटी 6 पे डिस्कशन किया है, बड़ा एक्सटेंसिव डिस्कशन किया है, मैंने आपको आइडेंटिटी 6 के दोनों फॉर्म बताए, ए बी में भी, एक्स वाई में भी, फिर मैंने आपको उसका प्रूफ भी बताया, उस पर एग्जांपल्स भी बताए, फिर फैक्टराइजेशन के क्वेश्चंस भी करवाए हैं, और फिर मैंने एक प्रैक्टिकल लाइफ प्रॉब्लम जो था 104 का होल क्यूब वो भी करके दिखाया, और फिर एक ये क्वेश्चन मैंने मेरे मन से भी बना के दिया है जिससे आपको कहीं पे भी कोई परेशानी ना हो। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं, आई एम 100% श्योर कि ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता जो आपसे एग्जाम में ना बने। बस आपको इसे ईमानदारी से देखना है और आगे ढंग से इसको सॉल्व करना है। इसके बाद आप NCERT जरूर सॉल्व करिएगा, वरना कहानी थोड़ी गड़बड़ हो जाएगी। अब हमने फैक्टराइजेशन को खत्म कर लिया है, जहां पे हमने आइडेंटिटी 6 का यूज हमने और देख लिया। अब जाते जाते कुछ और बातें आप ध्यान रखिएगा कि ये जो सारा कंटेंट आपने पढ़ा है यहां, इसके लिए आपको कोई कॉस्ट पे नहीं करना पड़ता है। Magnet Brains वेबसाइट पे, Magnet Brains यूट्यूब चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन दिया जाता है। There is no such cost that you have to pay.
ऑन योर बिहाफ आप ये कर सकते हैं कि आप हमारे वीडियोस को जितना चाहे उतना लाइक कर सकते हैं, साथ में इनको शेयर जरूर कीजिएगा जिससे और भी बच्चे आके इन वीडियोस को देख सके और फायदा उठा सके। वन मोर थिंग कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, that is very important part. And comment जरूर कीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद, so that you can share your reactions. Thank you so much for watching this video.